दोस्तों आप भी अपने एक वीडियो की उपर बहुत सारे एड लगाना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफी उपियों की होने वाला है जिससे की आपको यहां पर मालूम चलेगा कि आप अपने वीडियो की उपर एड किस परकास से लगा पाएंगे तो आप सभी का तेदर के साथ स्वागत है मेरे चैनल इडियन यूट्यूबर देवर नो बक्वास ओनली बात वीडियो की और आगे बढ़ने से पहले आप सभी से मेरा नीविदर है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सभी चैनल को से लगाया जाता है वो भी बहुत ज्याता सबसे पहले चैनल का डेश्टवर पेज ओपन कर लेना है जैसा कि आप सभी स्क्रीन के उपर देख रहे हैं यहां पर मैंने अपने चैनल का डेश्टवर ओपन कर लिया है यहां आप देख सकते कि आपको यहां पर ओप्शन देख व्जह भी यहां पर शो होंगे तो आपको वह वीडियो यहां पर लेना है जिसके उपर आपको adds लगाने हैं तो यहां पर हमने एक वीडियो स्लेट कर लिया है इस वीडियो को स्लेट करने के बाद आपको यहां पर एक details کا framing option देखने को मिलेगा इसके उपर क्लिक करते हैं आपके सामने इस वीडियो की पूरी डिटेल यहाँ पर शो हो जाती है आपके सामने यहाँ पर ओप्शन शो होते हैं डिटेल एनालिस्ट एडिटिंग्स कमेंड्स और सब्टाइटल उसके बाद आपको एक ओप्शन देखने को मिलेगा मौनोटाइजेशन का आपको इसके उपर क्लिक कर लेना है जैसे आप इसके उपर क्लिक करते हैं आपका एक वीडियो का मौनोटाइजेशन पेच ओपन हो जाता है यहाँ आपको एक ओप्शन देखने को मिलेगा दूरिंग्स वीडियो मिड रोल का यदि आपका वीडियो यहाँ पर लॉंग जाता हूं और यहाँ पर मेरा जो लॉंग वीडियो है वह मैं यहाँ पर ओपन कर लेता हूं तो जैसा कि आप सभी स्क्रीन के उपर देख रहे हमने यहाँ पर मौनोटाइजेश का पेच ओपन कर लिया है इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे यहाँ पर शो हो आपको एक option देखने को मिलेगा manage mid role आपको इसके उपर क्लिक कर देना है जैसे आप इस option के उपर क्लिक करते हैं आपके सामने एक next page open होता है वह इस परकार से होगा यहाँ मैं आपको एक live ad यहाँ पर लगा कर दिखाने वाला हूँ जिससे कि आप यह video फोलो करके अपने channel के उपर अपने video के अंदर बहुत सारे ad लगा सकते हैं तो अभी तक आपने channel को subscribe नहीं किया है तो आप सभी से मेरा निवेदन है कि आप channel को जरूर subscribe कर ले और bell icon को on कर ले इससे आपको YouTube से सम्मधित नई नई update जानकारिया मिलती रहेगी किसी अन्य जानकारी के लिए भी आप हमें comment कर सकते हैं जैसा कि आप सभी screen के उपर देख रहे हैं यहाँ पर मैंने 3 ad लगा रखे हैं अपने इस video के उपर यदि आपको भी यहाँ पर add लगाना है तो आपको एक option देखने को मिलेगा add break का आपको इसके उपर click करने से पहले आपको अपना यहाँ पर area select कर लेना है कि आपको कितने times के उपर add लगाना है यह add देना है तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर अपना area slate कर लिया है area slate करने के लिए आपको यहाँ पर एक line देखने को मिलेगी इसको आपको जहाँ पर ले जाना है वहाँ ले जाकर आपको इसे छोड़ देना है उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर add breaks के उपर क्लिक कर देना है जैसे आप add breaks के उपर क्लिक करते हैं आपका यहाँ पर successfully तरीके से यहाँ पर आपका add लग जाएगा जैसा कि आप सभी screen की उपर देख रहे हैं यहाँ पर मेरा add लग चुका है और आप इस परकार से यह add लगा सकते हैं आपको यहाँ पर continue के ऊपर click कर देना है जैसे आप continue के ऊपर click कर देते हैं तो आपका यहाँ पर finally add लग जाता है। तो आप एक से ज्यादा अधिक add यहां से लगा सकते हैं। उसके बाद आपको save वाली option के ऊपर click कर देना है। इस परकार से दोस्तो आप भी अपने वीडियो उसके उपर एक से अधिक एड़ लगा सकते हैं तो I hope कि यह जानकारी आपके लिए काफी उपयोगी होगी ऐसी नही नही जानकारी के वीडियो आपको लगतार मिलते रहें इसलिए आप सभी हमारे चैनल को सबस्काइब करें और बेल आइकन को ओन कर ले इस जानकारी के सम्मंद में आपका कोई सवार है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं आपका यहाँ पर पुरा हेल्प किया जाएगा मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ